नेतन याहू का वार ट्राइंगल तयार हो चुका है हमास पर लगातार हमले के बाद अब लेबनन में इसरेल ने अपने दूसरे बड़े दुश्मन को हराने की पूरी तयारी कर लेई है वहीं हेजबुल्ला के साथ साथ सिर्या भी बहुत मुश्किल में पड़ गया है 24 घंटे के अंदर लेबनान में इतने बम मारे गये हैं कि अजबुल्ला अब ठंडा पड़ गया है ये दावा अब इसराइल में किया जा रहा है देखिए पहला रॉकेट फिर फायर हुआ दूसरा रॉकेट इसके बाद लॉंच हुआ तीसरा रॉकेट हमास के रॉकेट रॉंच होते हुए इतनी साफ तजबीरें आप पहली बार देख रही है एक के बाद एक हमास दस रॉकेट फायर करता है इसरायल की शहर टार्गेट पर है और घाजा में बंबारी के खिलाब हमास ने अपना रॉकेट वाला गोदाम खोल दिया है लेकिन ऐसे हमलों और घाजा पर बंबारी जारी रखने के बीच नेतन्याहू ने अपना वार ट्रांगल तयार कर लिया है नेतनियाहू के वार ट्रियंगल में दूसरा बड़ा कोना लेबनन में हिजबुल्ला का अंत है जबकि नेतनियाहू के वार ट्रियंगल का तीसरा सबसे खतरना कोड़ा है सीरिया जहाँ पर इस्रेयल के अरफोर्स ने हमले तेज कर दिये हैं ये तीनों जगए या देश इस्राइल के बॉर्डर से लगे हुए हैं और इस्राइल इन्हें अपने खिलाफ सबसे बड़ा खत्रा मानता है इस्राइल ने सीरिया के अंदर कई सैन्यठिकानों को टार्गिट किया है ये इंफ्रा रड वीडियो ऐसे ही एक हमले का है इस्राइल का दावा है कि सीरिया की तरफ से उस पर कई तरफ से बंबारी हुई है और अब उसकी एरफोर्स का ये हमला सीरिया को मूतोर जबाब है ये हैं इस्राइल का F-16 फाइटर जेट रात भर बंबारी के लिए तयार है साथ में हैं इस्राइल का F-15 फाइटर जेट दोनों ही इस्राइल के सबसे बड़े मिशन के लिए लगातार तयार रहते हैं इन विमानों में दोनों विंक्स पर लगे हैं दो-दो बड़े बम यानि हर विमान पर चार बहुत ही खतरनाक बम इस बम का नाम है जेटांग यही बम है जिससे इस्राइल ने गाजा में बड़ी तबाही मचाई है और अब यही बम सीरिया के छेकानों पर गिराया जा रहा है यही बम इस वक्त हमास, हजबुल्ला और सीरिया के लिए सबसे बड़ा खलनायक बम बन चुका है हर एक बम का वजन साड़े नौ किलो से जादा है यानि हर विमान पर करीब चार हजार किलो पारूद लोड किया जाता है और फिर यह विमान इन चार तबाही वाले बम लेकर उड़ जाते है जब यह बम रात में फटता है तो ऐसा धमाका होता है इसरेल को अमेरिका से मिले इस बम ने बहुत तबाही मचाई है इसरेल और लेबनन के बॉडर पर बंबारी देखिए हिजबुल्ला के छिकानों को इसरेल चुन-चुन कर टार्गेट कर रहा है पूरा महीना लाल अक्टूबर बन चुका है लाल अक्टूबर यानि हर तरफ खून ही खून और अब नवंबर की शुरुआत से पहले ही गाजा के साथ लेबनन और सीरिया पर लगातार अटैक होने लगा है इसरेल इस स्वक्त गाजा में हमास लेबनन में हेजबुला और सीरिया में एक साथ ओपरेशन कर रहा है इसरेल की एरफोर्स के सैक्डों जहाज इस स्वक्त 24 गंटे उडान भर रहे हैं और इन तीनों जगह पर बंबारी का ओर्डर मिलते ही बम गिराने का बटन दबा देते हैं इसराइल ने आप तस्वीर साफ तोर पर देख सकते हैं धुए का घुबार आपको नजर आएगा हम उस मौके पर बिल्कुल नहीं लेकिं दूरी से हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं लगातार इसराइल जो दक्षडी लेबनान के सरहदी इलाके हैं उन पर हमला कर रहा है अब तक का सबसे बड़ा हमला हम कह सकते हैं पिछले कई दिनों से हम इस इस इलाकों में रिपोर्टिंग कर रहे हैं हमको इतना बड़ा हमला अभी तक नहीं दिखा है हम तस्वीर आप देखे भूमत दिसागर के उपर धुए का गुबार आप देख सकते हैं इसरेल समझ चुका है कि उसके हमलों को कोई चैलेंज नहीं कर सकता इसकी बड़ी वजब भूमत दिसागर में खड़े अमेरिका के दो करियर स्ट्राइक ग्रुप हैं यानि दो एरक्राफ्ट करियर और उनके साथ कई डिस्ट्रॉयर वाले दो बड़े जंगी बेडे समंदर में ऐसी ताकत दिखा कर अमेरिका बताना चाहता है कि वो इसरेल की मदद के लिए 2400 गंटे तयार है यही भरोसा है जिसकी वज़े से घाजा में इसरेल की बंबारी बिना किसी रोक टोक के जारी है इस बंबारी की शुरवाद 7 अक्टूबर के बाद से हुई क्योंकि पहले हमास ने इसरेल में 1400 लोगों को मारा और अब इसरेल ले रहा है बहुत ही खौफनात बगला नीरोज गाउं में जहां की फेंसिंग तोड़कर आतंकवादे घुसे थे वहाँ न्यूजेटीन इंडिया की टीम को क्या कुछ नजर आया आईए देखिए 24 दिन हो गए हैं लेकिन अभी ये गाउं सुरक्षित नहीं है बिलकुल क्योंकि गाजा बॉर्डर पे यहां से आपको फेंसिंग पहले दिखा दे करम पहले फेंसिंग दिखाई है इन ही फेंसिंग में से कहीं से तोड कर वो सैकडो की संक्या में आतंकवादी गाउं में घुसे थे और ये सामने में आपको गाजा दिख रहा होगा ये फेंसिंग अगर आप पार करेंगे थोड़ी दूट जाएंगे तो आपको गाजा दिखेगा हम पीछे आएंगे और इधर आपको इसी फेंसिंग को तोड़ के पहले तो पूरा जो बाहरी इलाका था उसको तबाह बरबाद किया ये देखिए जो फेंसिंग टूटी हुई ज्यादा हुई है पंखे से लेके कुर्सियां से लेके जिम फिटनेस जो एक्विप्मेंट से वो आपको जला हुआ दिख रहा है कि कैसे हर जगह ये देखिए लकडियां लोहे स्टील कैसे जलाया गया है जो फेंसिंग के नजजदीक का इलाका था वहां सबसे ज्यादा मा पूरी खतम हो गई ये ज्यादा तर किसानी करते थे इस लाके में और वहां पर त्योहार का आलम था तो सब लोग त्योहार मना रहे थे और तब जाकर ये बरबरता वहां पर दिखाई गई है वहीं अक्तूबर में ही पश्चिम इश्या का ये हिस्सा ग्यारा हजार मौतों की गवाह बन चुका है ग्यारा हजार मौते बहुत ही बड़ा अकड़ा है लेकिन डर अब ज्यादा है हमले लिबनान की दहलीज से आगे बढ़ चुके हैं इसरैल ने लिबनान बॉडर पर हमले तेज कर दी हैं खासकर उन इलाकों में जहां पर हिस्बुल्ला का कबजा है और इसकी लिए एक बहुत बड़ी वज़य भी है हिस्बुल्ला के कई हमलों ने इसरैल की बहुत ज्यादा बेज़दी कर दी है हिजबुल्ला एक के बाद एक कई मिसाइल फायर कर रहा है एंटी टैंक मिसाइल से उसने इस्रेल के कई अड़े बहुत ही सठीक हमलों में उड़ा दिये पहला हमला टावर होल गया दूसरा हमला रेडार तबाह हो गया तीसरा हमला एक और अड़ा तहसन है सो गया ये जगह है लेबनन और एजरायल के बॉडर पर शीबाव फार्म्स का इलागा दुनिया के सबसे खतरनाक बॉडर्स में से एक और यहां बने हैं इसरायल के पांच बहुत ही खतरनाक अड़े अड़ा नमबर एक अड़ा नमबर दो अड़ा नमबर तीन अड़ा नमबर चार अड़ा नमबर पांच ये जगह गोलान की पहाड़ियों के उत्तर में है और यहां पहाड़ों की उचाई पंद्रह सौ मीटर तक है नीचे लेबनन का इलाखा है और यहीं से अटैक लॉण्च किया गया इस ग्राफिक से समझ सकते हैं कि इस इलाखे की टोपोग्राफी कौन कहां मौजूद है कौन सा इलाखा किस के पास है सबसे पहले इसरैल का अड़ा नमबर ये शतुला इलाखे में बने इस सद्टि पर हिजबॉल्या ने किया पहला हम्ता हिस्बुल्ला ने कॉर्णेट मिसाइल से अटेक किया जो सीधे जाकर इस्बुल्ला के कैम्प में खलबली सी मच गई है क्योंकि निशाना भी दिल्कुल सठीक लगा और टावर पूरी तरह तबाह होगे इसके बाद टार्गेट बना इजराइल का अड़्डा नमबर दो ये भी शतुला इलाके में है और यहां हेजबुल्ला ने किया दूसरा हमला अड़्डा नमबर दो हिजबुल्ला का दूसरा टार्ट है इस बार हिजबुल्ला ने BGM-71 TOW Anti-Tank मिसाइल का इस्तिमाल किया अमेरिका में बनी ये मिसाइल इतनी सटीक है कि इसने ठीक रेडार स्टेशन को तबाह कर दिया ऐसा निशाना देखकर कोई भी दुश्मन डर जाएगा इसके बाद टार्केट बना इस्रैल का अड़डा नमबर 3 ये भी शतुला इलाके के करीब है और यहाँ हिजबुल्ला ने किया तीसरा हमला अड़डा नमबर 3 हिजबुल्ला का तीसरा अटर इस बार हेजबुला ने कॉंकर्स एंटी टैंक गाइड़ मिसाइल फायर की रूस की ये वायर गाइड़ मिसाइल भी इसरेल के एक ठिकाने को खत्म कर देती है इसके बार चौथे और पांचवे अट्डे पर भी हेजबुला अपनी बाकी मिसाइलों और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर से हमला करता है और उनका भी वही हश्र होता है जो बाकी अट्डों का हुआ है हजबुला का दावा है कि इन हमलों में इसरेल को बारी नुकसान हुआ है और उसके कई स्ैनिक भी मारे गए है हजबुला के ऐसे ही हमलों के बार इसरेल चुम चुम कर बदला ले रहा है वो अब हजबुला को झोई मौगा नहीं देना चाही इस्राइल लेबनान सीमा के यारीन इलाके में हमारी मौझूदगी है किस तरह से जो लेबनान के सरहदी गाउं है वहाँ पर नितबाही के निशान है वो देख सकते हैं यह एक इमारत है जिसको निशाना बनाया गया है यहाँ पर कोई नजर नहीं आ रहा देखे सिवाए एक बिल्ली यहाँ पर नजर आ रही है और देखिए हाल ही में इस पर अटाइक किया गया है रॉकिट से इस पर अटाइक किया गया है रॉकिट के निशान भी आप यहाँ पर देख सकते हैं आप तस्वीर देखिए किस तरह से इस बिल्डिंग को निशाना बनाया गया है इस्राइल के जवादी हम लों को देख कर कोई भी नहीं कहेगा कि इस्राइल अब बीछे हटेगा उसके रास्ते में जो आएगा इस्राइल अब उसे मिटाना चाहता है फिर चाहे वो हिजबुल्ला हो सीर्या हो या फिर इरान कि के बप्रनेमि देखाल इस्राइल इस्राइबं इस्राइल गडडन स değild encontramosा इस्राइल स एर-स्तामद экसि वाद।्स्ट्ट न हुड सिर्ड और कि इस्राइलות hela बाद लूद़ लादार इन Daar new我知道 है विस्राइल इस्तिबूस् nesselे स्टजाइल इस्राइल और गाजा के बीच शुरो होई जंग अब पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले सकती है ये युद्ध लेबनन और सीरिया में तो दाखिल हो ही चुका है अब पूरा पश्यमेशिया इसकी जड़ में कैसे आएगा सबको यही डर सता रहा है हिजबुल्ला इस वक्त इस्राइल के जड़ में बड़ा पलीता लगा सकता है और इसका असर लेबनन की जमीन पर देखने लगा है ये दक्षनी लेबनन है और यहाँ पर इस्राइल के हमलों में मारे गए हिजबुल्ला के लड़ाकों का जनासा निकल रहा है साथ में सैक्रों लोग हैं जो इस्राइल से बदला लेने की मांग कर रहे हैं साथ अक्टूबर को हमास के हमले के बाद लेबनन इस्राइल का बॉर्डर भी एक्टिव है यहाँ पर इस्राइल ने जितने भी हमले किये हैं उसमें हेजबुल्ला के 40 से ज्यादा लड़ा आके मारे जा चुके हैं हेजबुल्ला हो संगठन है जिसे एरान से पूरी मदद मिलती है और एरान हेजबुल्ला को इस्राइल के खिलाफ एक बड़े हत्यार के तोर पर इस्तिमाल भी करता आया है इसलिए अगर हेजबुल्ला को नुक्सान उठाना पड़ रहा है तो समझ लीजे कि इरान को भी बड़ा जटका लग रहा है वैसे नेतन्याहू भी यही चाहते हैं लेकिन उनकी ये ख्वाहिश अब पश्यमेश्या को बारूद के देर पर बैठा चुकी है